नमस्कार, Chanakya IAS Academy में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Supreme Court के हाल ही में दिए गए उस निर्णय पर जिसमें बात की गई है कि तलाक क्या Supreme Court 142 के अंतर्गत दे सकती है या नहीं। आइए हम देखते हैं इसे विस्तार के साथ। Supreme Court की पाँच न्यायाधीश की संवैधानिक पीठ ने यह फैसला सुनाया है कि संविधान के अनुच्छेद 142 एक के तहत जो पूर्ण न्याय है उस पूर्ण न्याय को सुनिश्चित करने के लिए Supreme Court अपनी उस शक्ति का प्रयोग करते हुए उस विवाह को भंग कर सकती है जिस विवाह के अब कायम रहने की कोई संभावना नहीं है। उसी पर Supreme Court ने यहाँ पर यह भी बात कही है कि Supreme Court जो अदालत में या परिवार अदालत में विवाह को भंग करने की अपनी एक जो प्रक्रिया है उससे अलग जा सकती है और वह जो अलग जाने का आधार वह है अनुच्छेद 142। न्यायमूर्ति एस के कौल की अध्यक्षता वाली वह खंडपीठ है और उस खंडपीठ ने यहाँ पर यह बात कही है कि हिंदू विवाह अधिनियम 1955 के तहत तलाक लेने के लिए जो अनिवार्य छह महीने की प्रतीक्षा अवधि है वह अवधि 142 के अंतर्गत जब तलाक दिया जाएगा तो उस अवधि को यहाँ पर कंसीडर नहीं किया जाएगा। और उसमें यह बात भी Supreme Court ने कही है कि भले ही कोई भी पार्टी अगर इच्छुक हो कि शादी कायम रखा जाए, लेकिन एक ऐसी स्थिति, एक ऐसा सर्कमस्टांसेस है जिसमें कि वह शादी आगे कायम नहीं रह सकती है, तो फिर अनुच्छेद 142 के अंतर्गत Supreme Court बिना उस प्रक्रिया के जो प्रक्रिया बनी हुई है तलाक लेने की उससे अलग जाकर तलाक दे सकती है या तलाक की अर्जी को स्वीकार कर सकती है। वहीं अगर हम बात करें संविधान के अनुच्छेद 142 तो वह क्या है, जरा उस पर गौर कीजिए। अनुच्छेद 142 की जो उपधारा एक है उसके अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय कोई भी ऐसी डिक्री पारित कर सकता है या ऐसा आदेश दे सकता है जो किसी भी कारण या मामले में पूर्ण न्याय उसको सुनिश्चित करना हो, और इस तरह से पारित कोई भी डिक्री या ऐसा कोई भी आदेश वह पूरे भारत में लागू होगा। और जो वर्तमान मामला है शिल्पा शैलेश बनाम वरुण श्रीनिवासन का मामला, उस मामले में Supreme Court ने यह डिसीजन दिया था और यह मामला 2014 में दायर किया गया था, जहां दोनों पक्षों ने अनुच्छेद 142 के तहत तलाक मांगा था। वहीं अगर हम आगे देखें इस मामले में Supreme Court ने क्या बात की, तो Supreme Court ने यह बात कही थी कि पक्षकारों को, मतलब दोनों पार्टी की बात यहां पर हो रही है, तलाक देते समय Supreme Court का यह कहना है कि यह प्रक्रिया के साथ साथ जो मौजूदा मूल कानून है वह उससे तभी हट सकता है जब अनुच्छेद 142 एक के तहत शक्ति का प्रयोग करने का निर्णय मौलिक, सामान्य और विशिष्ट सार्वजनिक नीतियों के विचारों पर आधारित हो। अब यहां सवाल ये उठता है कि क्या है वह विशिष्ट सार्वजनिक नीति। तो विशिष्ट सार्वजनिक नीति की जो मूलभूत सामान्य शर्तें हैं वो देखिए क्या है कि मूल अधिकारों, धर्मनिरपेक्षता, संघवाद और संविधान की अन्य बुनियादी विशेषताओं का वह उल्लेख करती है। क्या? विशिष्ट सार्वजनिक नीति।
फिर अगर हम आगे देखें तो एक टर्म है, जरा उसको ध्यान से देखिएगा, वह टर्म है इरिट्रीवेबल ब्रेकडाउन ऑफ मैरिज। मतलब यह है कि विवाह में सुलह की कोई गुंजाइश नहीं है और इसी से संबंधित यह मामला गया था कहां पर, Supreme Court में। तो मतलब यह है कि एक ऐसी स्थिति जिसमें कि अब विवाह फिर से उस स्थिति में नहीं पहुंच सकती है और जिसका टूटना एकदम से निश्चित है। और जब ऐसे मामले जब Supreme Court के पास गए थे तो पिछले साल यह मामला लंबित था, तो लंबित रहने तो अदालत ने यह बात कही थी कि यह Supreme Court यह निर्धारित करेगी कि संविधान के अनुच्छेद 142 के तहत सीधे तौर पर विवाह को भंग करते इसमें किन नियमों का पालन किया जाना चाहिए। तो उसके लिए उन्होंने रखा है कि किन किन नियमों का पालन करना चाहिए। लेकिन अगर संक्षेप में अगर हम बात करें तो Supreme Court का यह कहना है कि पहली और सबसे स्पष्ट शर्त है, वह शर्त क्या, वो देखिए कि अदालत इस बात से पूरी तरह आश्वस्त हो जाए, संतुष्ट हो जाए कि विवाह पूरी तरह से क्या हो चुका है, अव्यवहारिक हो चुका है, भावनात्मक रूप से मृत हो चुका है। मतलब यहां पर है कि दोनों पार्टी में किसी प्रकार का कोई इमोशनल उसमें भाव नहीं है और मुक्ति से परे है, मतलब इसमें किसी प्रकार के कोई सुधार की गुंजाइश नहीं है और इसलिए विवाह का विघटन सही समाधान और आगे बढ़ने का एकमात्र तरीका है। मतलब ऐसी स्थिति में यह जरूरी है कि दोनों पक्ष विवाह के बंधन से आगे बढ़ जाएं और एक स्वतंत्र जीवन वो जिए। वहीं आगे हम और अगर हम देखें कि किन किन शर्तों की बात Supreme Court ने कही थी, तो देखिए सबसे पहली बात तो Supreme Court ने यह कही थी कि 142 के अंतर्गत जो तलाक है उस तलाक को तभी मान्यता मिल जाएगी जब पहली बात ये उसमें यह देखा जाएगा कि विवाह के बाद जो दोनों पक्ष हैं वो दोनों पक्षों को एक साथ जो है वो कब तक वो रहे हैं, एक साथ रहने की उनकी अवधि कितनी है। दूसरी बात कि जो पक्षकार है अंतिम बार वो कब एक साथ रहे थे। उसके अलावा जो पक्षकार हैं एक दूसरे और उनके परिवार के सदस्यों के खिलाफ क्या-क्या आरोप लगाए, मतलब एक दूसरे को लेकर उन्होंने क्या-क्या आरोप लगाए हैं। तीसरा अगर उसमें हम देखें तो कानूनी कार्रवाई में समय-समय पर क्या-क्या पारित आदेश हैं, जो प्रक्रिया चली है उसमें क्या-क्या आदेश दिए गए हैं और फिर व्यक्तिगत संबंधों पर क्या प्रभाव है। मतलब यहां पर है कि जो वैवाहिक संबंध में बंधे हुए हैं तो फिर यहां पर यह कि जो एक दूसरे के खिलाफ आरोप प्रत्यारोप लगे हैं तो इस पर उनके व्यक्तिगत संबंधों पर क्या प्रभाव पड़ा है। फिर आगे यहां पर देखें उसमें यह भी बात कही है Supreme Court ने कि न्यायालय द्वारा या मध्यस्थता के माध्यम से विवादों को निपटाने के लिए क्या और कितने प्रयास किए गए हैं और अंतिम प्रयास कब किया गया है। साथ ही साथ इसमें यह भी बात कही गई है कि यह भी देखना है कि दोनों पक्षों के आर्थिक और सामाजिक स्थिति कैसी है। इसका मतलब यहां पर यह है कि क्या उनके कोई बच्चे हैं या नहीं है, अगर बच्चे हैं तो उनकी उम्र कितनी है और क्या पति पत्नी और बच्चे आश्रित हैं। मतलब ये सारे वो ग्राउंड हैं जिन ग्राउंड के आधार पर 142 के अंतर्गत तलाक देने की बात कही गई है। वहीं अगर हम देखें कि तलाक लेने की एक प्रक्रिया जो हिंदू विवाह अधिनियम 1955 के अंतर्गत है। अभी तो हमने ये देखा कि इससे अलग जाकर Supreme Court 142 के अंतर्गत तलाक दे सकती है। लेकिन यहां पर यह बात है कि सामान्य प्रक्रिया क्या है, तो सामान्य प्रक्रिया है हिंदू विवाह अधिनियम की धारा तेरह बी, जिसके अंतर्गत यह बात कही गई है कि आपसी सहमति से तलाक प्रदान किया जा सकता है। उसके लिए क्या प्रक्रिया है? प्रक्रिया यह है कि विवाह मतलब दोनों पक्ष को क्या करना होगा, एक साथ जिला अदालत में याचिका दायर करनी चाहिए। और इस आधार पर की, किस आधार पर वो देखिए, पहली बात तो ये कि वे एक वर्ष या उससे अधिक समय से अलग अलग रह रहे हैं। दूसरी बात देखिए कि वे एक साथ रहने में अब सक्षम नहीं है। और फिर तीसरी बात कि वे परस्पर सहमत हैं कि विवाह भंग कर देना चाहिए। और ये जो प्रक्रिया प्रारंभ होती है उसमें ये बात ध्यान देनी होगी, छह महीने से अठारह महीने के बीच की अवधि होती है। और उसमें यह शर्त रखी गई है कि जो पहली याचिका दी गई है तो दूसरी याचिका कब दी जाएगी, तो उसमें यह बात कही गई है कि जो दूसरी याचिका, दूसरा प्रस्ताव विवाह तोड़ने से संबंधित या तलाक से संबंधित, उसमें यह है कि याचिका की प्रस्तुति के तारीख के बाद छह महीने से पहले नहीं, मतलब ये कि दूसरी याचिका जो होगी वह छह महीने से पहले नहीं होगी। और फिर उसके बाद और भी है कि चूंकि अठारह महीने मतलब छह महीने से अठारह महीने की अवधि होती है, तो फिर अठारह महीने के बाद भी नहीं होनी चाहिए, उसमें यह शर्त है। उसके अलावा यहां पर यह बात कही गई है कि आखिर छह महीने की या अनिवार्य प्रतीक्षा का क्या उद्देश्य है। उद्देश्य यहां पर यह है कि मान लें कि जल्दबाजी में या उस समय अगर आक्रोश हो उसके कारण अगर तलाक की अर्जी दे दी गई है तो जो छह महीने की अवधि है उसमें सोचने विचारने का एक समय मिलता है ताकि जो तलाक की अर्जी दी है उसको फिर वापस लिया जा सके। और उसके बाद यहां पर बात कही गई है कि अदालत संतुष्ट होने पर पक्षों को सुनने के बाद और ऐसी जांच करने के बाद जो वो उचित समझे कि याचिका में दिए गए सभी कथन सत्य हैं, तो मतलब यहां पर यह है कि अगर ये सारी चीजें हो जाती है तो फिर तलाक की डिक्री पारित कर दी जाती है। और तलाक की डिक्री पारित करने के बाद जिसमें कि डिक्री की तारीख से विवाह को भंग करने की घोषणा की जाती है और उस तिथि से यह माना जाता है कि अब दोनों पक्ष विवाह के बंधन में नहीं है। और साथ ही साथ यहाँ पर यह बात भी समझनी होगी कि आपसी सहमति से तलाक की याचिका शादी के एक साल के बाद ही दायर की जा सकती है। मतलब ये कि अगर जो शादी हुई है उस शादी होने की तिथि से एक साल हो जाने के बाद ही तलाक की याचिका दी जा सकती है। हाँ, उसमें एक शर्त है कि क्या एक साल से पहले दी जा सकती है कि नहीं दी जा सकती है। तो यहां पर यह बात कही गई है कि हिंदू मैरिज एक्ट की जो धारा चौदह है उसमें याचिकाकर्ता को यह बात कही गई है कि अगर असाधारण परिस्थिति है, मतलब कि अगर मान लें कि कोई भी एक ऐसे सर्कमस्टांस जैसे व्यभिचार का अगर सर्कमस्टांसेस है, तो उस पर ये जो एक साल की जो याचिका देने की जो अवधि है कि एक साल के बाद दी जा सकती है, उसमें यहाँ पर छूट देने की बात कही गई है। तो इस प्रकार हमने इस वीडियो में यह देखा कि Supreme Court ने अपने एक नए आदेश के अनुसार यह बात कही है कि पूर्ण न्याय दिलाने के मामले में अनुच्छेद 142 के तहत तलाक को स्वीकार किया जा सकता है और यह जो तलाक स्वीकार किया जाएगा वह हिंदू विवाह अधिनियम 1955 के अंतर्गत जो प्रावधान दिए गए हैं उससे अलग होगा। लेकिन उद्देश्य क्या होगा? उद्देश्य होगा पूर्ण न्याय दिलाना। इसके साथ ही इस वीडियो को हम ये समाप्त करते हैं। फिर मिलते हैं नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.